आईक्यू लेवल बढ़ाने के लिए सोने से पहले का आधा गंटा बहुत जरूरी होता है आप लाइफ में किसको किसको I love you बोले हैं कभी भूले हैं नहीं कौन कौन आपको मारा है या कुछ उल्टा जिदा बोला है नहीं बोलते हैं प्यार महबत आपको होई जाता है यह उम ही हमारे मेमोरी को कंट्रोल करके रखता है जिसकी मेमोरी अच्छी होती है उसे पढ़ाई लिखाई की चीज़े हर चीज़े याद रहती है तो इसको नापने का भी कोई ना कोई एक यूनिट होना चाहिए ना जैसे हम आपको गेहू देंगे तो तू रत्ते उसको कीलो में ना पिएगा चावल देंगे तो कीलो में ना पिएगा कपड़ा देंगे तो मीटर में ना पिएगा गैस देंगे तो भल्यूम में ना पिएगा एमेल में ना पिएगा लीटर में पानी ना पिएगा उसी तरह से हम कितना देर याद रखते हैं इसको काटेक्स में नापते ह उसे कहते हैं कि इसका काटेक्स कम है, यानि IQ लेबल इसका कम है, समझे आगया कि नहीं आगया, किसी को दिख कर, अब हम आपको एक्जामपल देते हैं, आपकी लाइफ में बहुत सारे टीचर आये होंगे, कुछ टीचर आपको नोट्स खोल के पढ़ाते हैं, कुनो किताब उ इस को समझा देते हैं, यह हिसाब किताब व़ला किताब है, दिवाली के समय हिसाब किताब फइनल होता है, सबका सलेरी उलरी का, तो कुछ टीचर को देखेगा नाथ, इसका किताब लेके रखे रहेंगे लोग, इसी में देखके पढ़ा देंगे, बाबु देखो, नर्भा सिस्टम का तीन को पार्ट होता है, ऐसे लोगों का, मतलब भी खाता बुगरक दुभई इसका हिसाब दिवाली में हो जाएगा, तो यह ऐसे लोगों का IQ लेबल कम है, लेकिन कुछ लोगों को देखेंगे, आप उनको किताब उताब से मतलब नहीं होता है, जैसे आप इलाबा बढ़ने के लिए आपको बताएं भी थे, दिमागीन खाईए, अच्छा राता है, एक ही तरह की सोच मत सोचिए, अच्छा राता है, समझा गया है, प्यार वगरा के चक्कर में मत रहिए, अच्छा होता है, देखिया, प्यार महबबत आपको होई जाता है, यह उमर की गल् के रखिये कि भाई हमारी लाइफ अलग है, तुम टंपरोरी आए हो, नहीं तो इसमें चल जाओगा, लेकिन अगर फ्रेम महबबत में पढ़ेंगे, तो हाइपो थलेमस एक्टिव होगा, पूरा नर्वस सिस्टम को चौपट कर देगा, समझ में आगे कि ने, IQ लेबल किसक अगर इसको रिवाइज करते रहेंगे, गीन के 42 दिन में आपका IQ लेबल तेज हो जाएगा, फिर आपका याद हो गया, और अगर यही खतम हो जाएगा, तो क्या कहिएगा, आपका भी IQ लेबल गिर जाएगा, सपना कैसे आता है, इस और ब्रेन के वज़े से आता है, ठके नहीं रहेंगे, ना नीद अची नहीं रहेंगे, तो सपना आने लगेगा, क्योंकि ब्रेन कभी रेस्ट नहीं करता है, टॉपिक भूल जाते हैं, मतलब आपके दिमाग में दूसरा टॉपिक चलता है, आप लाइफ में किसको किसको I love you बोले हैं, कभी भूले हैं, नहीं, क आप दिन पर मारेंगे ना तो वो एदम फिक्स हो जाएगा, एकदम फिक्स हो जाएगा, हम लोग को क्या है बयाद दिन रात पढ़ाते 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 आदमी पगला जाता है, इसलिए आप कोई नीद में भी पूछेगा, खाएं सर स्वायत तंतरी का कांट्रोल रहता है, जैसे हम से कोई पूछेगा, कि आप भी अगर पूछेगे, कि खान सर जो एक हफ्ता क्लास नहीं लिये थे, कहां थे, तो हम सोचने लगेंगे, ये स्टूडेंट है, इससे हर बात क्या बताएगा आदमी कि कि इस डॉक्टर के पास थे, कहां गये थे, नर्मल बोल देंगे, बावु, थ्रा सा है, मेडिकल हेल्थ ही सुता है, इसलिए चले गए, लेकिन अगर ममी पापा पूछेंगे, तो हर चीज बताएगे, तो जो चीज हमारे कंट्रोल में नहीं राता है, वो उसे क्या कहते है, सॉब कॉंसियस माइन, जैसे कोई हमारा ना आप फोन पर बती आते भी चले जाते हैं, तो जब कभी किसी चीज को बहुत बार रिवाईज मार देते हैं, तो वो चला जाता है, सुब कॉंसियस माइन में, फिर आपको याद करने की जरूरत नहीं है, सपना कैसे आता है, जब आप थक, जब आपकी नींद अच्छी नही होती है तब, नीद प्रॉपर लिया कीजिए, नीद में कोई कमी नहीं आनी चाहिए, आप जिस दिन बहुत ज़्यादे ठके रहेंगे, उस दिन कोई सपना नहीं आता है, हम लोग का जब आफ लाइन क्लास रहता था, सुबह साथ बजे से रात नो बजे तक पढ़ाता था, आदमी जोने करवट सोता था, उदरे उड़ जाता था, सपना का नामे नहीं आता था, संगरे, एक चीज पूछ रहे हैं, सर कोमा क्या चीज होता है, और सर दरद क्यों करता है, जब ही आपके बडी में ऑक्सीजन की कमी आएगी, वो चीज दरद करने लगेगा, जैसे आप दोडेंगे, तो दोडेंगे तो आप सांस जादे नहीं ले पाते हैं, ऐसे लेते हैं, तो बडी में सांस नहीं पहुच पाता है, और हाथ, पैर में आपके लक्टी के सिट जम जाता है, जिसलिए दरद करने लगता है, तो जब कभी में मेहनत करने लगेगे, या फिर दव ह तो brain दरद करने लगता हुआ। दूसरा coma क्या होता है। brain हमेसा working करते रहता है। अगर वो rest में चला गया तो उसी को coma कहते है। अब permanently rest में चला गया तो मरी ये जाएंगे। बेहोसी में क्या होता है? कि brain और spinal cord का संपक्र टूढ़ जाता है… brain और spinal cord का संपर टूड जाता है, तो उसी को क्या कहते है, बेहोस हो गया है, पानी उनी छिड़केंगे ना, तो spinal cord में उसमें संपर जूड जाएगा, लेकिन brain और spinal cord, कामे नहीं कर रहे हैं से, तो कोमा में चले गा है, कोमा को half death का आ जाता है, आधा मरा हुआ वेक्ति है, जो order लेके आता है, order देता है, किस से, brain से order देता है, किस को, body को, body को यह order देता है, और sensory nerves क्या होते हैं सब, यह order को receive करते हैं सब, यह क्या करते हैं सब, send, यह देखिए, जैसे माल लिए, यहाँ कोई मच्छड काट रहा है, यहाँ क्या कर रहा है, मच्छड काट रहा है, तो मच्छडवे काट रहा है कैड़ नहीं काते हैं कि साप काट रहा है गया नहीं क्योंकि यह sensory nerve है यह sense करने काकाम करता है इसको पता है कि मच्छड काटने का दर्द कैसा होता है तो यह sense ंस करेगा तो brainwa का seri brahm है वो करा तो याद है कि मच्छड चूब रहा है तो brain को पता जो लेगा से उज़ा मच्छड चूब रहा है तो brain order देगा किस से motor nerves से brain किसको order देगा body को हाथ को काएगा मार तो तो जैसे इधर से मच्छड काटा sense करेगा sensory nerves sense करेगा sensory nerves तुरत मैसेज भेज़ेगा ब्रेन को, अब ब्रेन कहेगा, आउडर देगा हाथ को मार तो, देखेंगे तो मर जाएगा, यहां मारेंगे, क्योंको दूर्ट तरीके मचलवा को यहां फोटो कॉपी हो गया, मचलवा कहा गया, तो आदमी खोचता है कहा गया, और फिर माल देता सूराख काट रहा था हम को यहा अपर, जहीं दोनों मैन होते हैं सब्सक्राइज कि दूर्ट जाएज पिछ ओर देगा। किसी को दिकत तो बॉडी से ब्रेन में सेंस कराता है सेंस और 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 देता है मोटर नर्प्स फालीज मारना सुने किसी को फालीज मार दिया सो चुरह वहां का सेंसरी नर्प्स से खतम हो जाता है सेंस से नहीं रह जाता है तो एंगल लेके घुमता है ऐसे कंची होगी लो आप ऑइनेलकटर से काट रहा है तो यहां का सेंसरी नर्फ का एगा रहा बखलोलोवा ज्जादे kaट धिया यहाँ पर तो यह झाडर देगा और नेलकटर कभी देख्या है क्या से खुत्ते-जार रहा है जाइसे घौप हैं तो सेंसरी सेंस करने के लिए भेज देगा, कि अप अपने को नहीं नहीं खोपा जाता है, दूसरे को घोप दो, सहन्मिया गया, किसी को दिख कर, ये क्या करता है, brain-to-body brain-to-body motor nerves means which sensory to be able to target brain अभीसे मिक्स नर्फ आई, उसे जिए, मिक्स नर्फ तो दोवा काम करता है मिक्स नर्फ क्या करता है दोनों काम करता है ले आने ले जाने दोनों का काम करता है जब कभी इसमें गढबड़ी आ जाए इसमें गड़बड़ी आ जाए या इसमें गड़बड़ी आ जाए तो भगवान ये को safety के लिए दिया है ये दोनों का काम कर देता है इसलिए नाम है इसका mixed naps ब्रेन हेम्रेज होता है ब्रेन में बहुत छोटी छोटी नसे होती है बहुत पतली पतली नसे वो नसे फट जाती है उसी को क्या कहता है हेम्रेज कहता है हेम्रेज का मतलब होता है एक चीज का दूसरे चीज में आके touch हो जाना तो नसे बहुत पतली होती है फूल के दूसरे मे टच होती हैं जिससे रगण के कारण फट जाती है तुसरे को करता है ब्रेन है और व्यक्ति की मौत हो जाती है ब्रेन में कैंसर होई नहीं पाता है ट्यूमर होता है और व्यक्ति की मौत हो जाती है